जय हिंद दोस्तों, 21 नवंबर 2022 का सबसे पहला इंपॉर्टेंट Daily Current Affairs आप सभी के सामने रहा। तो हाल ही में भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? Very very important question, who has become the election commissioner of India? तो भारत के हाल ही में इलेक्शन कमिश्नर बनाए गए हैं अरुण गोयल। कौन बनाए गए हैं? अरुण गोयल। मैं आप सभी को बता दूं, जो हमारा इलेक्शन कमीशन है वो तीन मेंबर का बॉडी है, यानी हमारे इलेक्शन कमीशन में तीन सदस्य होते हैं। एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मदद के लिए दो अन्य आयुक्त होते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ अरुण कुमार सिंह। तो अरुण कुमार सिंह हाल ही में ओएनजीसी का पदभार इन्होंने संभाला है, याद रहेगा आपको। संध्या देवनाथन ये मेटा के हाल ही में क्या बने हैं? मेटा के हेड बने हैं, मेटा के प्रमुख बने हैं। अरविंद विरमानी ये नीति आयोग में पूर्णकालिक सदस्य बने हैं। नीति आयोग में पूर्णकालिक सदस्य कौन बने हैं? अरविंद विरमानी। दोस्तों राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने 19 नवंबर को रिटायर्ड आईएएस अधिकारी अरुण गोयल को चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है। तो दोस्तों हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? तो ये हैं राजीव कुमार। क्या नाम है इनका? राजीव कुमार। भारत के 25वें नंबर के कौन है ये? चीफ इलेक्शन कमिश्नर है। दो अन्य आयुक्त हैं, पहले हैं अनूप चंद्र पांडे और दूसरे हैं अरुण गोयल। ये तीन मेंबर आपको याद रहेंगे ना। चलिए, अरुण गोयल का जो टर्म है 2027 तक रहेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें, क्योंकि यहां पर बात इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की आ रही है। हमारे संविधान में आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में बताया गया है और इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई है। हम 25 जनवरी को कौन सा दिवस मनाते हैं? तो 25 जनवरी को हम मनाते हैं नेशनल वोटर्स डे। हमारे इलेक्शन कमीशन का काम होता है लोकसभा का चुनाव कराना, राज्यसभा का चुनाव कराना, स्टेट असेंबलीज का चुनाव कराना, देश में प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव कराना, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी है। साथियों, भारत के सबसे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त आपसे पूछे जा सकते हैं, तो ये है सुकुमार सेन। वहीं पे भारत की सबसे पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त हैं बी एस रमा देवी, 1990 में बनाई गई थी। साथियों, आप पढ़ रहे हैं 21 नवंबर 2022 के Daily Current Affairs और मैं हूं raja gupta, मैं आपको Daily Current Affairs पढ़ाता हूं। साथियों, लास्ट में आपको मिलता है special static GK all GS subject coverage. हमारी क्लास की दो और विशेष बात है, जो भी Current Affairs आप पढ़ते हैं उसका पूरा टेस्ट होता है उसी दिन, और ये क्लास 25 से 30 मिनट की होती है। ये है Current Affairs की ब्रह्मास्त्र क्लास। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2 को देखते हैं।
एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट हाल ही में आयोजित किया गया, इसमें मनिका बत्रा ने कौन सा मेडल जीता है? तो मनिका बत्रा ने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? Gold medal. साथियों, मनिका बत्रा ने Asia cup table tennis tournament में ये इतिहास रच दिया है और भारत की पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। 19 नवंबर 2022 को कहां पर? थाईलैंड के बैंकॉक में महिला एकल कांस्य पदक मैच में दुनिया की नंबर 6 जापान की हीना हयाता को हरा दिया है। किसको हराया है? हीना हयाता को हराया है। Manika Batra Asia cup table tennis में पदक जीतने वाली दूसरी खिलाड़ी हैं। सबसे पहले व्यक्ति हैं चेतन बबूर, 1997 में रजत और 2000 में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। साथियों, यहाँ पे बात आ रही Asia cup table tennis tournament की, तो मैं आपको इसके बारे में सारी डिटेल्स दूंगा। 1983 में इसका आयोजन किया जा रहा है, तब से लेके अब तक। 2020-2021 में कोविड 19 चल रहा था, जिसकी वजह से इसका आयोजन नहीं किया जा सका। यदि आपसे पूछा जाए कि 2022 में इसका आयोजन कहां पर हुआ है, थाईलैंड में। कहां पर? बैंकॉक में। देखिए फ्रेंड्स, 18 नवंबर daily current affairs का क्विज का रिजल्ट यहां पर जारी किया गया है। मोहम्मद आदिल, बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत शुभकामनाएं। 16 सेकंड में आपने क्विज को सॉल्व किया है। हिमांशु सिंह, मनीष यादव, सीकू और प्रिया मिश्रा। तो आप सभी प्रयास करते रहिए, जो पीछे आ रहे हैं जल्द टॉप करें। तो आप लोगों को टॉप करना है। ये जो क्विज है daily current affairs का, और भी बहुत सारा टेस्ट होता है हमारे daily current affairs के अलावा Crazy GkTrick application पर। वहां पर आपको वीडियो भी मिलेगा, पीडीएफ भी मिलेगी और क्विज भी मिलेगा। ठीक है, सब जगह, सब कुछ एक ही जगह पर। क्वेश्चन नंबर 3, हाल ही में नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स जारी किया गया 2022, भारत की इसमें कौन सी रैंक है? नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में भारत की 61th रैंक है। कौन सा रैंक है? 61। देखिए क्या होता है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स। तो इस इंडेक्स में तीन पैमाने रखे जाते हैं, तीन डायमेंशन। सबसे पहला टेक्नोलॉजी, दूसरा है पीपल के लिए गवर्नेंस और तीसरा इन्फ्लुएंस। तो तीन चीजों का आकलन किया जाता है, उस हिसाब से नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स जारी किया जाता है। और भारत इसमें 6 स्थानों का सुधार करते हुए 61 प्लेस पर पहुंच गया है। किसके द्वारा जारी किया जाता है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स? पोर्टुलंस इंस्टीट्यूट के द्वारा तैयार किया जाता है। दोस्तों, इन्होंने तारीफ भी की है भारत की। भारत के पास अपनी आय के स्तर को देखते हुए उम्मीद से कहीं अधिक नेटवर्क तत्परता है, ऐसा इन्होंने बोला है। सबसे पहले नंबर पे अमेरिका है।
131 देशों को इसमें शामिल किया गया। सबसे पहले नंबर पर अमेरिका है और इसके बाद आता है स्कोर सिंगापुर का और फिर थर्ड प्लेस पर स्वीडन है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तबस्सुम का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थी? तो तबस्सुम ये थी अभिनेत्री, इनका हाल ही में निधन हो गया है तबस्सुम का। लोकप्रिय अभिनेत्री है तबस्सुम, इन्होंने बहुत सारी हिंदी फिल्मों में काम किया है और दूरदर्शन की लोकप्रिय टॉक शो फूल खिले हैं गुलशन गुलशन, उसमें आपने इन्हों इनको देखा होगा। ये मेजबानी करती थी। 19 नवंबर 2022 को दिल का दौरा पड़ा, जिसकी वजह से इनका निधन हो गया है। साथ ही यहाँ पे हाल ही में जितने भी निधन हुए हैं उसको एक बार रिवाइज करते हैं। कौन से वो व्यक्ति हैं जो बास्केटबॉल दिग्गज खिलाड़ी थे भारत के, उनका निधन हुआ है Abbas Muntasir. Telugu film superstar, इनका नाम है कृष्णा गारू, उनका निधन हो गया है। प्रसिद्ध गणितज्ञ आर एल कश्यप का निधन हो गया है। स्वतंत्र भारत के पहले वोटर कौन थे? इनका नाम है श्याम शरण नेगी, निधन हो गया है। इला भट्ट, ये कौन थी? महिला अधिकार कार्यकर्ता और सेवा की संस्थापक थी, इनका निधन हुआ है। भारत के स्टीलमैन कौन कहे जाते हैं? जमशेद जे ईरानी, निधन हो गया है। असम के प्रख्यात कलाकार, ये पेंटर थे नील पवन बरुआ, इनका निधन हो गया है। वयोवृद्ध असमिया अभिनेता निपुण गोस्वामी का निधन हुआ है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको पीडीएफ हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। बेहतर है कि आप मेरे साथ नोट्स बनाते चले, फिर देखिए कैसे आप परमाणु बम बन जाओगे और बन रहे होगे। ये एक प्रक्रिया है, धीरे-धीरे आपके अंदर शक्तियां आ रही हैं। चलिए, परिवार नियोजन नेतृत्व में उत्कृष्टता एक्सेल पुरस्कार किस देश को प्राप्त हुआ है? तो परिवार नियोजन में, फैमिली प्लानिंग में हमारे भारत देश को क्या मिला है? पुरस्कार प्राप्त हुआ है, एक्सेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है, याद रखना आप। तो दोस्तों इसका आयोजन कहां पर किया गया था? तो थाईलैंड में आयोजन किया गया था। एक इंटरनेशनल समिट की गई जिसमें भारत के भारत परिवार नियोजन, इसका मतलब होता है भारत में जो फैमिली प्लानिंग है उसको ले देखते हुए भारत ने बहुत अच्छी प्लानिंग की है, अपनी फैमिली को किस प्रकार से आगे बढ़ाया जाए, इसलिए पुरस्कार दिया गया है। कंट्री कैटेगरी में यह पुरस्कार दिया गया है भारत को। भारत ने बहुत अच्छा प्रयास किया है। आधुनिक परिवार नियोजन विधियों तक पहुंच में सुधार लाने के लिए भारत को यह पुरस्कार मिला है। साथियों, अभी हाल ही में जितने इंपॉर्टेंट पुरस्कार हुए हैं उसे भी मैं आपको बता देता हूं। रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड ये वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट के द्वारा दिया जाता है, किस राज्य को मिला? केरल को। नोबेल पुरस्कार विजेता वेंकी रामकृष्णन को ब्रिटेन के ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया है। भारत का कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसे ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट मिला है? तो यह भोपाल का railway station four star rating मिली है। इंडिया एग्री बिजनेस अवार्ड 2022 से नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड को यह अवार्ड मिला है। दोस्तों कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान किसे मिला है? तो दो को मिला है, अजीत अंजुम व आरफा खानम को। ये भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बार बार मैं इसलिए रिवाइज कराता हूं ताकि दिमाग में आपके हर बात बैठ जाए। कभी आपने सोचा है कि जब आप किसी नई गली पे जाते हो तो आप बहुत अनजान रहते हो, आपको कुछ नहीं पता होता है, लेकिन जब आप दोबारा जानते जाते हो तो अगर आप पहले दस परसेंट उस गली के बारे में जानते हो तो अगली बार ट्वेंटी परसेंट, फिर उस पर जाएंगे थर्टी परसेंट, फिर उस पर जाएंगे फिफ्टी परसेंट, फिर उस पर जाएंगे सेवेंटी परसेंट, फिर तो एक चप्पा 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 याद हो जाएगा। इसी प्रकार से दुनिया में सफलता पाना है तो अभ्यास करना पड़ता है। देखिए पांडवों में सबसे सर्वश्रेष्ठ अर्जुन थे, क्योंकि सबसे ज्यादा धनुष चलाने का अभ्यास अर्जुन करते थे। जो ज्यादा अभ्यास करेगा वो जल्दी विजेता बनेगा। चलिए साथियों, यहाँ पर राज्यों से संबंधित योजनाओं को डिस्कस करेंगे, ध्यान से सुनना आप सभी। नॉलेज फैक्ट्री में सीमा दर्शन योजना, यहाँ पर सीमाओं का दर्शन कराया जाएगा, नाम से स्पष्ट है, गुजरात राज्य ने शुरू किया है। एक स्टेशन एक उत्पाद योजना भारतीय रेलवे के द्वारा शुरू किया गया है ताकि हर एक स्टेशन की एक विशिष्ट पहचान हो। कौशल्या मातृत्व योजना छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा शुरू की गई है। कौशल्या मातृत्व योजना में दूसरी लड़की के जन्म पर माता को पांच हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। इस्माइल योजना में ट्रांसजेंडरों के विकास के लिए कार्य किया जाएगा। यह केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। मिशन अमानत पहल ये आरपीएफ के द्वारा, रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा शुरू किया गया है। इसमें क्या किया जाएगा, यदि आपका सामान गुम हो जाता है तो उस सामान की फोटो खींचकर उसकी डिटेल्स वेबसाइट पे डाल दी जाएगी, वहां से आप अपने सामान को कलेक्ट कर सकते हैं। दलित बंधु योजना जो कि तेलंगाना राज्य के द्वारा शुरू की गई, इसमें जो दलित भाई हैं उनको दस लाख रुपए तक की राशि प्रदान की जाएगी, सहायता राशि, ताकि वो अपने बिजनेस को बढ़ा सकें। आमा योजना सिक्किम के द्वारा शुरू की गई है। इस योजना में क्या है मैं आपको समझाता हूं। तो आमा योजना के तहत जो महिलाएं गैर कामकाजी हैं, जो कोई काम नहीं करती हैं, उनको एक साल में वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। बहिनी योजना बहिनी योजना भी सिक्किम राज्य के द्वारा शुरू की गई है। इसमें कक्षा नौ से ऊपर की जो छात्राएं हैं उनको क्या दिया जाएगा? सैनिटरी नैपकिन दिया जाएगा, निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन दिया जाएगा। तो ये सारी महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, आप याद करिए और लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पीडीएफ भी मिल जाएगी। विश्व बाल दिवस कब मनाया गया? तो हर साल वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है 20 नवंबर को। कब मनाया जाता है? 20 नवंबर को। राष्ट्रीय बाल दिवस चाचा नेहरू जी की याद पर 14 नवंबर को मनाया जाता है। 17 नवंबर को नेशनल एपिलेप्सी डे मनाया जाता है। 16 नवंबर को मैंने आपको पढ़ाया था नेशनल प्रेस डे मनाया जाता है और 18 नवंबर को प्राकृतिक चिकित्सा दिवस मनाया जाता है। तो साथियों हर साल 20 नवंबर को मनाया जाता है। ये क्या है? विश्व बाल दिवस। अंतर्राष्ट्रीय एकता को बढ़ाने के लिए, दुनिया भर में बच्चों के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। विश्व बाल दिवस 2022 की थीम क्या है? इंक्लूजन फॉर एवरी चाइल्ड। इस, इस दिन की जो विशेष महत्व है वो ये है कि 20 नवंबर 1959 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जो चाइल्ड राइट्स है उसकी घोषणा की थी और 1989 इसी दिन संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बाल अधिकारों पर सम्मेलन को भी अपनाया था। याद रहेगा आपको। चलिए दोस्तों, यहां पर कुछ महत्वपूर्ण नवंबर महीने के दिवस हैं, उसे भी याद कर लीजिए, आप जान लीजिए। राष्ट्रीय एकीकरण दिवस 19 नवंबर को मनाया जाता है। विश्व शौचालय दिवस 19 नवंबर, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस 19 नवंबर, लेकिन पुरुष को कोई याद नहीं करता। अगर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया तो सब विश करेंगे, पुरुष को कोई याद नहीं करता, पुरुषों का कोई रोल ही नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब दोनों का बराबर रोल है। प्राकृतिक चिकित्सा दिवस 18 नवंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय नवजात शिशु सप्ताह 15 से 21 नवंबर, विश्व दयालुता दिवस 13 नवंबर। भारत की पहली स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग, इसकी मेजबानी कौन करेगा, किसके द्वारा होगी? हैदराबाद करेगा। भारत की पहली स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग 19 और 20 नवंबर 2022 में हैदराबाद में भारत की पहली स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग का आयोजन किया जाएगा। आपने देखा ना कार रेसिंग, इसमें कम से कम 22 इलेक्ट्रिक रेसिंग कारें जो हैं ट्रायल रन में पार्टिसिपेट करेंगे। अगले साल एक इंपॉर्टेंट इवेंट बता देता हूं <clears throat> जो 11 और 10 फरवरी को होने वाला 2023 को हैदराबाद में भारत की पहली फार्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप का आयोजन हो रहा है। डेट याद रखना, पूछा जा सकता है। चलिए, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? यह प्रश्न मैंने पहले भी पढ़ाया है, लेकिन उस समय बस मैंने आपको बताया था कि फीफा विश्व कप होने वाला है, लेकिन इसका बहुत सारा जो इंपॉर्टेंट पहलू है उसे हम कवर करने वाले हैं, बहुत सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को। तो कतर में होगा, ठीक है। 2026 में फीफा विश्व कप कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको संयुक्त रूप से ये तीनों जगह आयोजित किया जाएगा 2026 में। हर चार साल में फीफा विश्व कप होता है। देखिए इस बार का कौन सा फीफा विश्व कप है, तो 22वां फीफा विश्व कप है। 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक चलेगा। देखिए इस विश्व कप का आपसे शुभंकर पूछा जा सकता है, तो ये याद रखना आप, लाइव याद रखोगे आप, लाइव, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सारे एस्पेक्ट हम कवर करने वाले हैं। देखिए वर्ल्ड कप के दौरान जो फुटबॉल इस्तेमाल की जाएगी उसका नाम है अल रिहला। अल रिहला का मतलब होता है यात्रा, ठीक है। 1942 और 1946 दो डेट याद रखना, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तब फीफा विश्व कप का आयोजन नहीं हुआ। और पहला विश्व कप कब हुआ था? 1930 में उरुग्वे में हुआ था। और 21वां विश्व कप यानी पिछला रूस में आयोजित किया गया था। 2026 का मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। देखिए विश्व कप का जो अभी रिसेंट में चैंपियन बना है वो फ्रांस है। दुनिया में सबसे ज्यादा सफल फीफा विश्व कप में कौन सा देश हुआ है? वो है ब्राजील। इटली और जर्मनी चार चार बार। फीफा का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो ये ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association. FIFA का जो प्रेजेंट में अध्यक्ष फिर से बनाए गए हैं गियानी इन्फेंटिनो, तीसरी बार बनाए गए हैं। अभी हाल ही में ये बनाए गए तीसरी बार फीफा के अध्यक्ष। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को किस देश में गार्ड ऑफ ऑनर मिला है? तो गार्ड ऑफ ऑनर किस देश में मिला है? अभी हाल ही में ये फ्रांस की यात्रा पर गए हैं और फ्रांस की यात्रा पर इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर मिला है। तो सेना प्रमुख हमारे 14 से लेकर 17 नवंबर 2022 तक फ्रांस के दौरे पर गए थे। दोस्तों वहां पर जो फ्रांस के इनके समकक्ष फ्रांसीसी जो वहां के सेना अध्यक्ष है जनरल पियरे शिल, इन दोनों की आपस में बातचीत हुई और बहुत सारे मुद्दों पर आपसी सहमति की बात की गई है। देखिए ये है फ्रांस, आप यहाँ पर देखिए ये है फ्रांस, ये यूरोप कॉन्टिनेंट का मैप है, ठीक है। ये फ्रांस है, फ्रांस की कैपिटल ये पेरिस है और यहाँ पर देखिए बेल्जियम है, ये जर्मनी है, ये छोटा सा लग्जमबर्ग है, ये स्विट्जरलैंड है, फ्रांस से लगा इटली है। फ्रांस के दक्षिण में भूमध्य सागर है, मेडिटेरियन सी है, ठीक है।
और फ्रांस से लगा हुआ स्पेन है। ये इंग्लिश चैनल, कई बार आपने सुना होगा इंग्लिश चैनल पार कर दिया, तो यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस के बीच में जो ये बीच में आप जगह देख रहे हैं पानी वाला, इसे हम बोलते हैं इंग्लिश चैनल। ठीक है, तो फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, यहाँ की करेंसी यूरो है। अभी प्रेजेंट में प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो है। एलिजाबेथ बोन यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। याद रहेगा आपको, महत्वपूर्ण पॉइंट है। रक्षा बलों के प्रमुख एक बार रिवाइज करते हैं, पूछा जा सकता है। तो भारत के अभी दूसरे सीडीएस बने हैं अनिल चौहान। भारत के आर्मी के जो अध्यक्ष हैं मनोज पांडे हैं, उपाध्यक्ष हैं बीएस राजू हैं, वायुसेना के अध्यक्ष वी आर चौधरी हैं, उपाध्यक्ष संदीप सिंह हैं, नौसेना अध्यक्ष आर हरि कुमार, नौसेना उपाध्यक्ष एस एन घोरमड़े हैं, भारतीय तट रक्षक बल के महानिदेशक बी एस पठानिया हैं और बीआरओ के बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के महानिदेशक राजीव चौधरी हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपका एक नंबर यहां से पक्का है, जरूर पूछा जाएगा। आदिवासी बच्चों के बीच प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए किस देश में कितने तीरंदाजी अकादमी स्थापित की जाएगी? तो 100 तीरंदाजी, कितने? 100 तीरंदाजी अकादमी की स्थापना की जाएगी आदि बस आदिवासी जो बच्चे हैं उनकी टैलेंट को बढ़ाने के लिए। तो भारत के जनजातीय मामलों के मंत्री कौन है? इनका नाम है अर्जुन मुंडा। इन्होंने हाल ही में फैसला लिया है। कुछ प्रसिद्ध मैं आपको आदिवासी तीरंदाज बता रहा हूं जिन्होंने भारत का नाम रोशन किया है, तो ये है दीपिका कुमारी और लिम्बाराम। आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से है, लिम्बाराम का संबंध किस खेल से है, तो आप बताइएगा तीरंदाजी से इनका संबंध है। दोस्तों यहां पर हमारा Current Affairs खत्म हो जाता है। 2022 के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहे हैं उसको ध्यान से सुने, एग्जाम में पूछा जाएगा। 68 नंबर का हाल ही में नेशनल फिल्म अवार्ड घोषित किया गया और बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो अजय और सूर्या दोनों को मिला है। अजय देवगन को तानाजी और सूर्या को सोराराई पोट्रू में अभिनय करने के लिए मिला है। ओकला का स्पीड टेस्ट हुआ, ग्लोबल इंडेक्स जारी किया गया। भारत की स्पीड दुनिया में किस नंबर पे आती है? तो भारत 118वें नंबर पे है। स्वनिर्भर नारी योजना किस राज्य में शुरू की गई? तो स्वनिर्भर नारी योजना असम राज्य में शुरू की गई। विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? When is world brain day observed? 22 जुलाई को मनाया जाता है विश्व मस्तिष्क दिवस।
ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो ओएनजीसी के विदेश लिमिटेड के प्रबंध निदेशक राजश्री गुप्ता हैं, ठीक है। ये विदेश लिमिटेड ओएनजीसी के एक अलग ब्रांच है। क्लियर? चलिए दोस्तों, 10 प्रश्न का टेस्ट होने वाला है, इसमें 10 में 10 चाहिए, मैं नहीं जानता। तो चलिए, मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है? तो मनिका बत्रा टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं, याद रहेगा, पूछा जा सकता है। दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से है? दीपिका कुमारी का संबंध तीरंदाजी से है। बीआरओ के प्रेजेंट में महानिदेशक कौन है? तो ये है राजीव चौधरी। 2026 का फीफा विश्व कप कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो इसका आयोजन अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको में संयुक्त रूप से किया जाएगा। एमेनुअल मैक्रो किस देश के प्रेसिडेंट हैं? तो he is the president of which country? France country. Brazil ने फीफा विश्व कप कितनी बार जीता है? सबसे सफल टीम रही है ब्राजील, और ब्राजील ने 5 बार फीफा विश्व कप को जीता है। फीफा का हेडक्वार्टर किस देश में है? तो फीफा का हेडक्वार्टर है प्यारे साथियों स्विट्जरलैंड, ज्यूरिख में है। नवी टेक्नोलॉजीज के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये हैं एम एस धोनी। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत इसमें 8वें नंबर पर है। भारत के स्टील मैन कौन कहे जाते हैं? तो भारत के स्टील मैन है जमशेदजी ईरानी। ये आपका 10 प्रश्न का टेस्ट हो गया है। अब हम 19 नवंबर के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। देखिए 20 नवंबर में मैं संडे को वीकली Current Affairs पढ़ाता हूँ, पूरे हफ्ते का Current Affairs मैं पढ़ाता हूँ। मात्र 25 मिनट में मैंने 60 क्वेश्चन प्रैक्टिस कराए हैं, तो आप उसको जा करके टेस्ट कर लेना, पढ़ लेना, रिवीजन हो जाएगा आपका और आपका टेस्ट भी हो जाएगा। इसरो द्वारा लॉन्च किए गए पहले निजी रॉकेट का नाम क्या है? कमेंट बॉक्स पर उत्तर चलते रहने चाहिए। विक्रम एस। एटीपी रैंकिंग में नंबर 1 पर पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बन गए हैं? कार्लोस अल्कराज, स्पेन के खिलाड़ी हैं। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कच्चा इस्पात उत्पादक देश बन गया है, तो ये है इंडिया। पहले नंबर पर चाइना है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? हरियाणा राज्य में किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ एथलीट आयोग में शामिल होने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी हैं शरत कमल अचन। दोस्तों ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार इन्होंने जीता है। एमपी में पहला ग्रीनफील्ड फर्म मशीनरी प्लांट कहां पर उद्घाटन किया जाएगा? पीथमपुर में।
ईडी के निदेशक संजय मिश्रा का कार्यकाल कितना बढ़ा दिया गया है? तो एक साल ईडी का एनफोर्समेंट डायरेक्टर के निदेशक का कार्यकाल बढ़ाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति ने किन देशों को हाल ही में निलंबित कर दिया है? तो अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति ने हाल ही में रूस और बेलारूस को निलंबित किया है। पांचवा प्राकृतिक चिकित्सा दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया 18 नवंबर को। कब मनाया गया? 18 नवंबर को मनाया गया। जियो स्मार्ट इंडिया 2022 शिखर सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया? हैदराबाद, बेंगलोर, चेन्नई, मुंबई। कहां पर इसका आयोजन किया गया? हैदराबाद में। तो बताओ इसमें कितने नंबर आए आप लोगों के? आज का सवाल आप सभी के लिए, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है और किस नंबर के हैं, ये भी कमेंट बॉक्स पर आप बताएं, ठीक है। अब आज का स्टैटिक जीके का पिटारा खुल गया है, वचन एवं नारों के बारे में जानेंगे। एग्जाम में 100% यहां से प्रश्न पूछा जाता है। तो पहला है इनकलाब जिंदाबाद, तो भगत सिंह जी ने ये नारा दिया है। दिल्ली चलो किसने दिया है? सुभाष चंद्र बोस जी ने। भारत छोड़ो हे राम करो या फिर मरो, महात्मा गांधी जी ने। जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया है। पूर्ण स्वराज आराम हराम है, जवाहरलाल नेहरू जी ने। वेदों की ओर लौटो, ये क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी में, राजस्थान पीएससी में, यूपी यूपीपीसीएस में, दयानंद सरस्वती। जय जवान जय किसान, लाल बहादुर शास्त्री जी ने। मारो फिरंगियों को, मंगल पांडे ने कहा। जय जगत विनोबा भावे ने बोला है। कर मत दो, टैक्स मत दो, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने दिया है। संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा श्यामलाल गुप्ता, इन्होंने दिया है। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी ने। जनगण मन अधिनायक जय है रविंद्रनाथ ठाकुर जी। तो ये है इंपॉर्टेंट वचन एवं नारे जो आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों हमारे स्टैटिक जीके के पिटारे में कुछ प्रमुख युद्ध को भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में किसके बीच लड़ा गया? पृथ्वीराज और मोहम्मद गौरी के बीच पृथ्वीराज विजयी हुए। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में लड़ा गया, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हरा दिया धोखे से, धोखेबाज मोहम्मद गौरी। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ, मोहम्मद गौरी ने किसे हराया? जयचंद को हराया। पानीपत की सबसे पहली लड़ाई 1526 में हुई, बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया, लोदी वंश खत्म होता है और तब शुरू होता है मुगल यानी मुगल साम्राज्य।
खानवा का युद्ध 1527 बाबर ने राणा सांगा को हराया। चंदेरी का युद्ध 1528 बाबर ने मेदिनी राय को हराया। तो ये था स्टैटिक जीके का पिटारा। कैसा लगा आप लोगों को लेक्चर दोस्तों, कमेंट बॉक्स पे जरूर बताना, और किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हो ये भी बताना। महामैराथन रेडी हो चुका है आप लोगों के लिए, कल आने वाला है महामैराथन, मैं लेकर के आने वाला हूं। तैयार रहो, पूरी जोश पूरी ऊर्जा के साथ महामैराथन पढ़ना अच्छे से और हर एक पॉइंट का नोट्स बनाना। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलती रहती है हमारे चैनल से रिलेटेड, उसे भी ज्वाइन कर लो। और साथियों इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हो, अ, हम आपको इंस्टाग्राम में मिल जाएंगे, हम आपको फेसबुक में मिल जाएंगे, हम आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगे। आप हमें ज़रूर फॉलो करें ताकि आपको वो अपडेट्स मिलती रहे जो शिक्षा के लिए ज़रूरी है। तो कैसा लगा सेशन ज़रूर बताइएगा, और सेशन वाकई पसंद आया है तो एक लाइक बटन, एक शेयर बटन और सब्सक्राइब बटन ज़रूर करिएगा। घंटी वाला बटन दबा दीजिएगा ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।